और इंद्रियों को भी प्रयास पूर्वक शरीर को भी आप प्रयास पूर्वक बिठा देंगे तो फिर मन भागता है मन जो इंद्रिय है वो सबसे जादा चिंचल है तो कहा कि प्रयास पूर्वक इंद्रियों को वैश्मे करके अपनी इंद्रियों को जैसे बच्चों को बिठाना कठीन होता है ना सब चाहते हैं कि हमारे बच्चे योग करें टीवी के ऊपर आजकल शद्रिय स्वामी जी महाराज इंडिया टीवी के माध्यम से मैंने एक दो बार सुना लोग पूछते हैं बोले जी ये लोकडाउन के दोरान और तो जो समस्याएं आई सो आई पर ये बच्चों को बाहर नह पर कहात भूज काम म良त्रूं को इनको कितना पीट है फिर वो दुखी होते हैं तो कैसे सम nowadays पतार ने चल तो महराज जी बोले इनको योग कराूं को बाल जाम टो कराएं तो बैढब वे अधने जो वे कि रेनको कई उनको बिता हैं को एतने चंच्छलौं क party लिए उनको मार करते हैं तो उन में इतनी चंचलता होती है बच्चे में कि वो लंबे समय तक एक स्थान पे बैठ नहीं पाते हैं तो बच्चे जैसे स्थीती ही हमारे मन की भी होती है तो भाई बंधु सब को बिठाना और फिर उनकी इंद्रियों को भी और अपनी इंद्रियों को भी सैयम में रखना ये भी तो एक बहुत बड़ी चुनोती है ना, तो इसलिए यहां पर इनको विशेशन लगाना पड़ा प्रयातेंद्रिया, प्रयास पूरवक, उनको बार बार बताना पड़ता है, धैरिये पूरवक बार बार समझा दिया कि ये खाना खाने में शरीर की भलाई है, यदि खाना नहीं खाया शरीर ने, तो शरीर कमजोर हो जाएगा, रोगी हो जाएगा, इसलिए जैसे ही खाना खाने का नियत समय आता है, मन तुरंत तयार हो जाता है, बलकि मन हमें प्रेरणा करता है, हमारे पैरों को बत मंन को ट्रेंनिंगे रखे लिख स्क्राइ 다farandasya मन बद्धी प्राण मन इन रहे में बारे भी मन को ट्रेंनिंग दे दें कि तेरे को इससे सुख मिलेगा अगर तू अच्छी बाते सुनेगा। ऐसे रामायन जीता आदी जो रिशियों के गरन्त हैं, वेद वानि, जो वेद मंत्र हैं, अगर तू उसको सुनेगा, तो यह जो तेरा भटकाव है, यह जो तेरे अंदर एक अत्रिप्ति का भाव है यह चला जाएगा, तू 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 हो जाएगा, तो फिर हम बुलता नहीं है एक बार प्रयास तो जरूर करना पढ़ता है बच्चे को कुछ सिखाने के लिए तो इसलिए यहां इनको प्रयास पूर्वक बिठाना पढ़ता है तो इसलिए का प्रयातेंद्रिय अपने और अपने भाई बंधुओं के साथ प्रयास पूर्वक इस रामायन की कथा को सुनना चाहिए और शरीर को भी शुद्ध करना चाहिए तो कहा कि पहले यथाचारम जैसा इसका आचरण है जैसा इसका विधान है तो क्या करना चाहिए दंत धावनम धावन पूर्वकम स्नानम कृत्वा आचरण या विधान ये है कि पहले दंत धावन करें उसके बाद शारीरिक स्नान करें उसके बाद अपने मन में भक्ती भाव का आधान करें और फिर कथा का स्रवन करें मने शरीर भी शुद्ध हो दातादी इंद्रियां भी शुद्ध हो और फिर भक्ती के भाव से मन भी शुद्ध हो और सर्वत्र शुचिता को लेकर के फिर कथा का स्रवन करें शुक्लाम बरधरो शुद्ध ग्रिहम आगत्य वाग्यतह और कहरें जहां तक हो सके तो शुक्लाम बरधरो शुद्ध घर भी शुद्ध ग्रिहम आगत्य घर भी शुद्ध होना चाहिए वस्त्र भी शुद्ध होने चाहिए और जहां तक पोसीबल हो तो श्वेत वस्त्र धा करें तो पहले तो हमारे यहां ऐसे विद्धान ही था कि जब कोई बड़े ऐसे स्रेष्ध में लिला संसकार होते थे उसमें शेयत वस्तर धारन करके ही हम उनको संपन्न करते थे और भारत में आज भी ऐसे होता है दक्षिन भारत में करनाटक में मैंने स्वेम देखा जो हमारी बेटी श्द्धा है उसकी शादी मैंने देखी और और भी फिर उसके बाद एक दो जगें मैंने उसे देखा तो जब शादी होती है तो दुलहन को सफेद साडी पहनाई जाती है उत्तर भारत में तो कहेंगे कि यह तो अप्शकुन हो गया पहले ही दिन क्योंकि यहां तो सफेद साडी पहनने का मतलब है जिनका पती नहीं रहा जो विध्वा हो गई उसको श्वेत साड़ी पहनने का विधान है लेकिन श्वेत वस्त्र जो है वो पवित्रता का प्रतीक है सरस्वती माता ने श्वेत वस्त्र धारण किये है माने ज्यान की प्राप्ति के लिए क्योंकि वो ज्यान की देवी है सरस्वती माता और वो श्वेत वस्त्र जो उसके है वो इस बात का प्रतीक है कि ज्यान हमेशा पवित्रता में ही प्रतिस्थित होता है यदि अपवित्रता है तो फिर वहाँ ज्यान प्रतिस्ठित नहीं हो सकता है वो अपवित्रता भले ही घर की हो अपवित्रता वस्त्रों की हो अपवित्रता विचारों की हो अपवित्रता मन की हो अपवित्रता भावों की हो कहीं भी अशुचिता है यदी तो फिर वहां पर ज्यान का प्रेकाश हो नहीं सकता है ज्यान के लिए जितनी जितनी पवित्रता बढ़ती जाएगी उतना उतना ज्यान स्वतह प्रतिस्थित होता चला जाएगा नहीं तो हमने देखा कि बहुत लोग बहुत प्रयास करते हैं फिर भी ज्यान उनके अंदर प्रतिस्ठित होता ही नहीं है बहुत प्रयास करके बुद्धी से रट भी लेते हैं तो वो आचरण में प्रतिस्ठित होता ही नहीं है आचरण से कुछ और ही दिखाई देता है इसलिए दिखाई देता है क्योंकि चित्त शुद्ध नहीं है क्योंकि विचार शुद्ध नहीं है क्योंकि भाव शुद्ध नहीं है इसलिए वो ज्यान हम कहीं सुनते हैं कहीं बांचते हैं, पढ़ते हैं लेकिन वो पता नहीं कहां गायब हो जाता है आज रण में आता नहीं, प्रतिस्ठित नहीं होता है, जैसे छलनी में कोई दूध को डाले, अमृत को डाले, तो वो उस छलनी में रुखता ही नहीं है, क्योंकि उसमें छिद्र है न, तो सारा नीचे चला जाता है, बह जाता है सारा, तो हमारे चित में दोशों के छिद्र हो रखे हैं, हमारा चित छलनी की तरह हो रखा है, तो इसमें हम अच्छे-च्छे वेद मंतरों को डालते हैं, अच्छे-च्छे भजन डालते हैं, अच्छे-च्छे महापुर्शों के प्रवचनों को डालते हैं, रामायन की कथा रूप उम्रिद को ढालते हैं, बहुत ढालते हैं, आज तक कितना डाला हमने, लेकिन क्योंकि चित में अभी छेद हैं, तो वो सारा बह जाता है, छिद्र होने के कारण, वेद में भी, अधर्व वेद में भी ये मंतर आया, शुरू में आया, मैये वस्तु मैशृतम मेरा सुना हुआ मुझ में ठहर जाए अवस्थित हो जाए सुनना भी दुरलब है सुनाने वाला भी दुरलब है और सुनाने वाला और सुनने वाला दोनों मिल जाए तो सुना हुआ ठहरना दुरलब है फिर तो निकल जाता है कहीं तो इसलिए यहां इनोंने क्या कहा उसके लिए वस्त्र भी श्वेत हों तो ज्यादा अच्छा है माने सब जगें शुचिता होनी चाहिए शुचिता होगी तो ज्यान फैरेगा सरस्वती माता कहा निवास करती है जहां शुचिता हो वो श्वेत कमल पे विराजती है श्वेत कमल के मतलब ये नहीं है कि वो कोई महिला है और कहीं कमल पे बैठी है ऐसे सफेद साड़ी बांध करके वो तो वो आलंकारिक चित्रन है माने जिसके चित्त में शुचीता होगी और जो कमल होता है उसका ये स्वभाव होता है कि जितना जितना कीचड या पानी बढ़ जाती है तो वो उसको शूता नहीं है तो प्रतिकूलताएं जो हैं प्रतिकूलताओं के कीचड में तो हम रहते ही है रोजाना इस संसार में तो संसार चेंज नहीं होगा कभी भी संसार की जैसे-जैसे कीचड जैसे-जैसे प्रतिकूलताएं बढ़ती जाएं वैसे-वैसे अपनी साधना को और बढ़ाता जाए, वैसे वैसे वो अपनी शुचिता को बढ़ाता जाए, ये एक उपाय है, तो फिर वो ज्यान हमारा व्यर्थ नहीं जाता है, प्रतिस्ठित हो जाता है। यहां रामायन की कथा हो रही है, तो घर भी शुद्ध होना चाहिए, उस कथा को जो वाचन करने वाला है, वो हो सके, तो श्वेत वस्त्रधारन करने वाला होना चाहिए, जैसे हमारे तो सन्यासी के वस्त्र हैं, तो हमारे यहां कोई नो चेंज, लेकिन यह जो सन्यासी के वस जब शुद्धी करनी होती है तो उसको आग से गुजारा जाता है। सीता मात है कि भी पवित्रता की जब परिक्षा की गई तो उसको अगनी परिक्षा देनी पड़ी। उसको अगनी से गुजारना पड़ा। जब किसी चीज की सोने को जब शुद्ध करना होता है तो उसको अगनी से गुजारा जाता है तो उसके सारे दोश हट जाते हैं और सोना जो है वो कुंदन बन के निकलता है पड़ा भट्टी में जब सोना पथी को बन गया कुंदन प्रभु जब कस्ट देता है तो घवराना नहीं चाहिए तो यह वस्तर तो अगनी के प्रतीक हैं तो चलो कोई बात नहीं यह पहन सकते हैं बाकी दूसरे जिस घर में इस कथा का वाचन हो या स्रवन हो तो वहां जो लोग बांचने वाले और स्रवन करने वाले जो स्रोता और वक्ता हैं तो उनके वस्तर भी साप सु हो ऐसे घर में आकर के पूरा परिवार भाई बंधों सहित पादव प्रक्षाले क्योंकि चलके आए ना तो कुछ कीचड कुछ धूल मिट्टी लगी होगी पैरों में तो विधान ये है गुर्द्वारे आदी में तो गुर्द्वारे में प्रवेश करने से पहले वो एक ऐसे उन्होंने सिस्टम बना के रखते हैं कि उस रास्ते में थोड़ा सा पानी वहाँ पर ऐसा एक वो बना देते हैं कि जो रास्ते से गुजर के जाएंगे तो उस पानी में पैर रखके वो आगे जाएंगे और हमारे यहां वैदिक परमपरा में भी ऐसा ही विधान था कि कहीं यज्य शाला में जा रहे हैं या कथा स्रवन आदी करना है तो पहले हाथ पैर्द होते हैं भार से आने वाले व्यक्ति तो यहां भी ऐसे ही बताया पादव प्रक्षाल्य आचम्य और फिर आचमन करके तो संध्य आदी करते हैं या हमन करते हैं तो वहां भी आचमन का विधान करते हुए पैर धोते हुए भी आचमन करते हुए भी उस घर में आये हैं तो आते हुए भी वो स्मर्ण चलता रहना चाहिए माने उसी भाव में प्रवेश करें कथा स्रवन करने के लिए नित्यम देवार्चनम कृत्वा पस्चात संकल्प पूर्वकं रामायन पुस्त कम्च अर्चयेत भक्ति भावत आवाहनासनाध्यष्च गंधपुष्पादि भिव्रतिही ओम नमो नारायनाय इती पूजयेत भक्ति तत्परह एकवारं ज्विवारंवा त्रिवारंवा पिशक्तितह होमं कुर्यात प्रयत नेन सर्वपाप निवर्त ये एवं यह प्रयतह कुर्यात रामायन विधिंत था सैयाती विष्णु भवनं पुनर वृत्ति दुरलभं रामायन व्रत धरो धर्मकारीच सत्तमह चांडालं पतितम वापी वस्त्रानेना पिनार चैये और क्या करना चैये विधी चल रही है ये विधी में और क्या आता है नित्यम देवार्चनम कृत्वा जब कथा शुरू हो गई तो प्रती दिन देवार्चन करके देवों का पूजन करके देवों का पूजन करके इसका मतलब क्या है देव क्या है ब्रह्मांड में जो देव हैं तो उनकी पूजे हम कैसे करें, जैसे अगनेजल वायू प्रिथ्विया काश ये हमारे देव हैं, पो जब हम यज्ज्य आदि करते हैं तो इनकी शुद्धी होती है, जब हम इनका दुरुपयोग महीं करते हैं तो भी इनकी शुद्धी होती है… होम आदि करने से वायू की इंवायूरमेंट की शुद्धी होती है और दूसरे देव हैं हमारी इंद्रियां तो उन इंद्रियों का पूझा अरचन करके उनकी पूझा अरचन क्या है उनकी भी शुद्धी करके जिस जिस आहार से वो जिस जिस मैटिरियल से वो इंद्रियां शुद्ध होती है वैसा उनको दे करके जैसे आँख एक इंद्रिये है एक देवता है चक्षु इंद्रिये जो देवता है चक्षु देव इसकी शुद्धी कैसे होगी इससे जो देखें वहां भगवत्ता की भावना करें तो इसकी शुद्धी हो गई कान की शुद्धी कैसे करें तो वहाँ पर मंत्र आता है भद्रं करने भिष्ट्रणुयात देवा हम कान से भद्र सुने भद्रं पश्य मैं अक्ष भी ही आखों से भद्र देखें तो हम सब जगें उसका ही गुणगान हो रहा है अब ये नदी की जो कलकल धोनी है तो ये क्या है ये भगवान का ही नाद है बच्चे की किलकारी है घर में तो वो क्या है भगवान का ही नाद है तो जब ये भाव करते हैं तो हमारे कान पवित्र हो ज देवों का अर्चन करके फिर संकल्प पूर्वक रामायन पुस्तकम्च अर्चयेत भक्ती भावतह और उसके बाद रामायन पुस्तक की भी अर्चना भक्ती भाव से करें तो यहाँ पुस्तक की अर्चना का मतलब यही है कि जो उसमें लिखा है उसका हम हृदय में एक सम्मान का भाव रखें उनको केवल शब्द नहीं जाने यह मात्रिस में जो लिखा है यह केवल शब्द नहीं है बलकि यह मेरे उस प्रभू राम का उस ब्रह्म राम का मेरे आजकल तो मोबाइल चल गए तो सब उस पर बात कर लेते हैं, या तो वट्सप मेसेज कर देते हैं, या तो रिकोर्डिंग कर देते हैं, फोटो कर लेते हैं, वीडियो कोल कर लेते हैं, ओडियो कोल कर लेते हैं, पहले चिथ्थी लिखते थे, तो जब कोई पिता अपने पु पती के पास जाती या पती से पतनी के पास आती तो उस चिठ्थी में लिखे हुए जो शब्द होते थे वो केवल शब्द नहीं होते थे उस चिठ्थी को पढ़ते पढ़ते कभी व्यक्ति रोने लगता था तो कभी व्यक्ति हसने लगता है तो कभी आहलादित हो जाता है तो वो उसको लेके कई कई बार पढ़ते थे एक ही चिख्षी को क्योंकि उसमें केवल शब्द नहीं होते थे उसमें कहीं मा का प्यार चिपा होता था कहीं बच्चों का दुलार चिपा होता था कहीं पतनी का प्रेम चिपा होता था कहीं अपने गाउं का स्मन चिपा होता था बह जो हमने सुना है और जो आज सुनने जा रहे हैं उसके प्रति हमारे मन में बहुत उंचा भाव होना चाहिए भक्ति का भाव होना चाहिए सम्मान का भाव होना चाहिए और कह रहे हैं कि जो यहां पर व्रती है जिसने व्रत लिया है रामायन सुनाने का या रामायन सुनने का जिसने व्रत लिया है व्रती आवाहन उस ब्रह्म का उस राम का आहवान करे और आसन गंध पुष्प आदी के द्वारा क्योंकि जिस आसन पर बैठेगा वो भी कैसा होना चाहिए वो भी भगवत्ता से युक्त होना चाहिए जो पुष्प आदी, गंधादी, दूप दीपादी वहां जलाए जाएंगे वो भी भगवत्ता से युक्त होने चाहिए तो वहां क्या कहना चाहिए ओम नमो नारायनाय यह सब उस नारायन के लिए है और मैं उसको इस सारी सामगरी के सहित और अपने चित्त की सामगरी के सहित उसको प्रणाम करता हूँ ओम नमो नारायनाय इती पूजये भक्ति तक परह ऐसे भक्ति भाव से युक्त हो करके उस स्थान का व्यक्ति का पुस्तक का आसन का सब का सम्मान करे सब की पूजय करे पूजय का मतलब यह होता है पूजय का मतलब आरती उतारे यह नहीं होता है पूजय का मतलब होता है हर चीज में भगवत्ता को देखे तो जो और भी हमने संतों से ऐसे सुना ऐसे देखा जैसे शद्धे स्वामी सोमानंजी महाराज जी थे तो जैसे ज़ाडू को पैर लग गया तो ज़ाडू को ऐसे चुचकारते थे मतलब ज़ाडू में भी भगवान है जब कणकण में भगवान है तो हर वस्तू में भगवान है ना और दक्षिन भारत में आज भी जैसे दो व्यक्तियों का आपस में अगर कहीं पैर टच हो जाई मतलब शरीर के किसी अंग से किसी का पैर लग गया तो वो वहाँ ऐसे लगा के ऐसे और ऐसे करते हैं इसका मतलब है क्षमा चाहता हूँ इसका मतलब है सम्मान करता हूँ आपका तो हर वस्तू का सम्मान नहीं तो हम ज़ाडू लगाते हैं ज़ाडू को ऐसे फैंक के मारते हैं तो ये जाडू का अपमान नहीं है ये भगवान का ही अपमान है जिन बरतनों में हम खाना बनाते हैं उन में खाना तो खा लेते हैं फिर बरतन को वास बेशिन में ऐसे डाल देते हैं तो ये उस बरतन का अपमान नहीं है ये भगवान का अपमान है और जब उसको दो करके जल वो खंडित है, वो भगवत्ता से युक्त नहीं है, उसमें एक आगरता नहीं है, जिसका चित एक आगर है, जिसका चित भगवत्ता से युक्त है, वो हर वस्तु में उसको महसुस करता है, और फिर हर वस्तु उसके लिए रिस्पॉंस करने लगती है, मतलब उसको ये शुरू में तो केवल अभ्यास करना होता है मन से ऐसे मानना पढ़ता है उसके बाद कि इसमें भी भगवान है ऐसा वो शुरू में तो मन से मान के वो आचरण करने लगता है बाद में उसको वहाँ से भी उसको response मिलता है और अगर किसी को ये बावना नहीं है तो जड में तो उसको क्या response मिलेगा उसको तो चेतन में भी response नहीं मिलता है चेतन में भी उसको तो माता पिता में गुरुजनों में भी उनको तो हैवान शेतान दिखाई देता है भगवान नहीं दिखाई देता है तो उसका तो क्या कर सकते हैं उसका कुछ नहीं कर सकते हैं तो यहां सब वस्तों का पूजन अर्चन करने का अभिप्राई इतना ही है कि यह सब यह सब भी भक्ति भगवान से युक्त ही हैं भगवत्ता से युक्त ही हैं ऐसा भक्ति भाव से ततपर होकर जि शुद्ध हो जाता है भक्ति का परिणाम क्या है भक्ति क्यों करते हैं हम ताकि हमारा चित्त शुद्ध हो जाए चित्त की शुद्धी के लिए बुद्धी की शुद्धी के लिए मन की शुद्धी के लिए तो सारी उपासनाई करम कांड गीता रामायन भागवत हमन पूजन ध्यान ये सब किस के लिए हैं ये सब अपने चित्त की शुद्धी के लिए हैं और मैं कहते हूं अगर कोई बेहन अपने घर में खाना बनाते हुए उस भाव को रख करके यदि भजन गाते गाते पवित्र भाव से और मैं अपने बच्चों के लिए अपने पती के लिए अप अपने सास ससूर के लिए, अपने माता पिता के लिए, अपने घर में रहने वाले अन्य जो सदस्य हैं, अतिथी गड़ हैं, नोकर चाकरें, उन सब के लिए भगवान का प्रशाद तैयार कर रही हूं। और इस प्रशाद में मैं अपनी भगटी की एक भावना भी घोल रही हूं। जब वो दाल को या सबजी को कड़्ची से गुमाती हैं, तो उस गुमाने के साथ साथ उसमें वो भगटी को भी घोलती जा रही है, वो अपने चित्त की प्रेम की भावना को भी उसमें मिकसप करत जा रही है, जब वो उस दाल में तड़का लगाती है, च्छोंक लगाती है, तो वो अपने अंदर की भगवत्ता का भी च्छोंक उसमें डाल देती है, वो कहती है, यह केवल दाल नहीं है, इसमें भगवत्ता मिली हुई है, यह केवल खीर नहीं है, यह प्रभु चरणों का चरणाम्रित है ये उसका प्रशाद है ऐसा जब कोई भाव लेकर के खाना बनाती है तो मुझे तो सो प्रतिशत विश्वास है कि उसके हाथ का खाना खाने के बाद कोई व्यक्ति रोगी नहीं हो सकता है शारीरिक रूप से भी रोगी नहीं हो सकता है मानसिक रूप से भी रो तो इस छोटी सी विधी के द्वारा वो इस देश में आरोग्य ला सकती हैं, पवित्रता ला सकती हैं, अशान्ती को मिटा सकती हैं, और सात्विक्ता और पवित्रता को ला सकती है, क्योंकि खाना तो सबको ग्रिहने के हाथ से ही है, बच्चे भी उसी के हाथ का खाते हैं, पत बटिभाव वह पवित्रता वह आप उस खाने में मिलादो जो आप उनसे करवाना चाहते हैं। और निश्चित रूप से वह वैसा ही करेंगे। और जब हम खाना इयसे जुझलाते हुए बनाते हैं। टेंशन में भरकर के बनाते हैं, इरिटेशन से युक्त होकर के बनाते हैं, तो वो सारा उसमें गोल देते हैं फिर, क्रोध से युक्त होकर के बनाते हैं, गुस्से से युक्त होकर के बनाते हैं, तो अब जो खाने वाला है ना उसका भी गुस्सा बढ़ेगा, उसकी भी टें लेकिन मतलब परेशान करके रखा हुआ है इसमें तो घर का सारा वायू मंडल ही नर्क बन जाता है तो यहां पर जो रामायन की कथा सुनने की जो विधी बताई जा रही है उसमें एक एक चीज में पवित्रता की बात कही जा रही है वस्तर कैसे हो घर कैसा हो जब वहां आए तो हाथ पैर धो करके आए और जब वहां बैठे तो किस भक्ती की भावना से बैठे उस तक के प्रती भी कैसी भावना रखे दीप फूल वहां पर जो वस्तों सामगरी रखे उनके प्रती भी कैसी भावना रखे जैसे जैसे ये भक्ती की शद्धा की भावना बढ़ती है शद्धा सबसे बड़ी चीज है संसार में अध्यात्मिक मार्व में सबसे उंचा स्थान है शद्धा का भक्ती का जान से भी उंचा है जान भी उसी से मिलता है शद्धा और भक्ती से उससे पहले जान भी नहीं मिलता है तो जो ये शद्धा और भक्ति की भावना इस अनुष्ठान आधी में बताई गई है ये शद्धा और भक्ति की भावना हम हमारे प्रतेक कर्म के साथ भी जोड सकते हैं तो फिर हमारा पूरा जीवन ही एक अनुष्ठान बन जाएगा श्री अरविंद आश्रम में रहने वाली जो माताजी थी तो वो ऐसे भगवान से प्रार्थना करती थी और श्री अरविंद की भी एक छोटी सी पुस्तक है दुर्गा स्तोत्र या दुर्गा पूजा ऐसे करके छोटी सी पुस्तक है तो उसमें एक पंक्ति वो लिखते हैं कि हे मा ऐसी कृपा कर कि मेरा ये पूरा जीवन अखंड दुर्गा पूजा बन जाए मतलब केवल नवरात्र में ही मैं दुर्गा पूजा ना करूँ दुरगा मतलब जो दुरगती का नाश करने वाली शक्ती है अर्थात परमात्मा दुरगती का नाश वही कर सकता है उस शक्ती की मैं पूजा करता हूँ जो सब दुरगतीयों का दुरगणों का नाश करती है तो वो कहते थे कि मेरा पूरा जीवन ही अखंड दुर्गा पूजा बन जाए मैं जो भी करूँ कविरदास जी भी ऐसे कहते थे जहां-जहां चलूँ वो सब परिक्रमा जहां-जहां देखूँ वो सब तेरा ही रूप जो कुछ भी मैं खाऊं, चकूँ वो सब तेरा चरणामृत तो ऐसे हम अपने प्रतेक कर्म को भी अगर उसमें भाव जोड़ने न तो वो पूजय ही बन जाता है गीता में भी ऐसे ही कहा योगस्थ कुरु कर्माणी एकमसद विप्रा बहुधा वदंती एक ही सत्य को जो ज्यानी लोग हैं जो आत्मवेता ब्र तौर वैं में अपने प्रतेक क्रिया में लाएं तो हमारा प्रतेक कर्म रामयեन की छाएगा म्रीत ही हो जाएगा भाग्वत ही हो जाएगा तो शेष जो चर्चा इस विदान की अभी विदान होड़ा चलेगा एक दो दिन के लिए तो सेश चर्चे हम कल करेंगे आज हम यहीं पाठ को विराम देते हैं ओ ओ ओ ओ ओ ओ शांते शांते शांतिही स्री गुरु भ्योर नमह